ओम सिरीगनी सैनमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 अक्टूबर मंगलवार की रासी फल के पारिमी QIHer Din, SINGH Raši वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फायधा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा सिंग रासी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदाएक सूचना आपको प्राप्त होगी दोस्तो और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफिल लाबदाएक साबित होंगे दोस्तो शाथ यसाथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना है दन के निवेस संबंदित कारों पर आज आप विशेश रूप से ध्यान दें लाबदाएक समय आज आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सदियों प्योग करें दोस्तो कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कारों के परती आज आपका रुजहन रहेगा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से चानवीन करें इससे आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तो किसी मित्र के मुशीबत के समय में आज आप उसका सयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्धानतों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का आशिरवाद और इसने आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आपका रुजहान रहेगा जरुतमंदों की साहिता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज आप अपने स्वयभाव पर नियंतर रखें क्योंकि कभी कभी वहवार में चड़ चड़ापन आपको अपने लक्षे से भटका सकता है और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तो आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुसा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लें दोस्तो बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दरसन देने की आपको आवश्चकता है मकान वे गाड़ी से संबंदित काग जादों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें उनके खोने या रख कर बूलने की आज संभावना बन रही है दोस्तो अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगड़ सकता है किसी नजिदी की रिष्टिदार से आपकी जिद की वज़े से संबंद खराब होनी की भी आसंग का है दोस्तो अपने श्वबाव में लचीला पन रखें तता रिस्तों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है दोस्तो संतान की किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहीगी परंतु आपकी समसदारी वे सूझ बूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहे कि भावुकता में आकर कोई भी निर्ने ना लें वैवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक हैं दोस्तो विरोधी आपके लिए आज कुछ मुस्किलें पैदा कर सकते हैं परन्तु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें आपको विजय हासिल होगी दोस्तो साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुस्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मानसिक तनाओ बढ़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ के शिरेने वाल है अपने वहवार को आप सयमित रखें दोस्तो अपने प्रतेक कारणे में जीवन साथी की सला लेना आपके के कार्रों को पूरा करने में मदद करेगा प्रेम संबंधों में भी परिवारिक शुकरती प्राप्त होगी दोस्तो वैस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल म उचित समय नहीं दे पा रहे हैं परंतु जीवन साथी आपकी परिसानियों को समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे दोस्तों घर के किसी भी मुद्धे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं और माहोल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन सं संबंदित प्रोग्राम भी बनाएं इस से आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाएक जीवन काफी खुसनुमा बना रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जापका वैवसाई केरियर कैसा रहने व को भी कहीं नोकरी संबंदित विबागिय परिक्षा में मन मुताविक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट वैक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सलां आपके वैवसाय के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी दोस्तों इसकी बहुत अधिक आवश्यक्ता है इस बात का आप जरूर ध्यान रखें नोकरी पेशा वैक्ति को कोई उपलब्दी मिलने के योग आज बन रहे हैं जिससे उनको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तों वैवसायक उदेश्यों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव है अगर किसी नए कारे की सुरुवात की हैं तो अब उसके उचिते परणाम आपको मिलने सुरू हो जाएंगे नोकरी सेवारत व्यक्ति के लिए भी कुछ नए अवसर आज बन रहे हैं दोस्तों आपको अपनी महनत के अनुरूप आज फल दायक परणाम प्राप्त होंगे पर फायदेवन्द साबित हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं लापरवाई ना करें अपनी दिन चरिया व्यवस्थित रखें और आयरुवेदिक च दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इस नान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाएं और भगवान बजरंग बली जी को आप केवड़े का इत्र वे गुलाब की माला अवश्य च चल रही हैं समस्त परेस नियुकांत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुबव फलो के प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कर रहें भगवान बजरंग बली के आशिर्वाद से बहुत आसनी से बनते चले जाएंगे दूस्तों बजळवान बजरंग बली का शिरवा आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैब जरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद